जितना शुभाशुभ कर्म, शुभाशुभ इच्छा, ये सब इच्छा रहित जब तक नहीं हो रहा है तब तक जाकर के वो प्रेम आस्वादन करना असंभव बात है, क्योंकि वो बहुत निर्मल है। ये नहीं कि व्यक्ति विशेष के लिए वो प्रेम है, हम जैसे साधक के लिए ऐसे कृपा होना संभव नहीं है, बात ऐसा है नहीं। जैसे सूर्य हर जगह किरण देते हैं, हर वस्तु वस्तु के प्रति उनके प्रकाश समान है, लेकिन वस्तु के जो प्रतिफलन क्षमता, रिफ्लेक्शन कैपेसिटी हर जगह समान नहीं है, है ना। वस्तु किरण तो हर जगह समान दे रहे हैं, लेकिन उसके जो प्रतिफलन, रिफ्लेक्शन हर जगह समान नहीं होता है। जो वस्तु जितना स्वच्छ होता है उसमें उस किरण के प्रतिफलन उतना अधिक होता है, है ना। पत्थर के ऊपर कोई प्रकाश नहीं, कांच के ऊपर एकदम पूर्ण प्रकाश है। ऐसा ही भगवत कृपा, जब भगवत सान्निध्य प्राप्ति के लिए सब छोड़ छाड़ के हम भगवत उपासना में प्रवृत्त हुए हैं, भगवत प्रेम प्राप्ति ही एकमात्र हमारे जीवन के उद्देश्य है। लेकिन क्या होता है, हमारे भीतर इतना क्षुद्र क्षुद्र सब दुर्वासनाएं रहती है, जो कि हमको वो प्रेम का किंचित मात्र आस्वादन व अनुभव करना संभव नहीं होता है। ये ये जो वासना है बहुत सूक्ष्म रूप में हमारे भीतर रहता है, उसको अनुसंधान करना चाहिए। अनुसंधान करके देखना चाहिए हमारा मन कहाँ कहाँ फंसा है। ये ये मलिनता, ये बादल जैसे जैसे सूर्य प्रकाशमान है लेकिन बादल आके छा गया है, बादल के कारण अंधकार, कुछ दिखता नहीं है। लेकिन सूर्य प्रकाशमान है, बादल हटने से ही फिर प्रकाश। ऐसे भगवान तो व्यापक है, उनमें कोई संकीर्णता नहीं, पात्र पात्र विचार नहीं है, ये पात्र है ये अपात्र है, क्योंकि सभी भगवान का अंश होने के कारण सबके प्रति भगवान के समान कृपा है। सम अंश सर्वभूतेषु न मे द्वेषो अस्ति न प्रिय। भगवान को कोई संकीर्णता नहीं है, ऐसा नहीं है, सब में बराबर है, उनका कोई द्वेष नहीं है, कोई प्रिय भी नहीं है, है ना।
तो ये परीक्षण करके देखना चाहिए हमारे मन कौन सा विषय के प्रति आकृष्ट होकर के क्या क्या वस्तु चाहता है, इसके भीतर क्या क्षुद्र कोई भी इच्छा रहती है तो समझ लेना चाहिए वो हमारे लिए बंधन का कारण है। कभी कभी क्षुद्र इच्छा भी ये बड़ा होकर के बहुत विशाल हो जाता है, ऐसा है। एकदम वासना शून्य, एक एकमात्र भगवत प्रीति ही, भगवत प्रसन्नता ही हमारे जीवन के एकमात्र उद्देश्य है। कैसे भी हो जुगल किशोर प्रसन्न हो जाए, बस उनकी प्रसन्नता ही हमारे जीवन का एकमात्र लक्ष्य, एकमात्र उद्देश्य। हमारे जितना क्रिया तत्परता है, हमारे जितना साधन प्रणाली है, भजन ध्यान धारणा आदि जो भी है, हम मंगलमय अनुष्ठान करते हैं, सब भगवत प्रीति के लिए ही, भगवत प्रसन्नता के लिए, वो प्रेम के लिए ही हमारे एकमात्र साधन चेष्टा है, समस्त अकेली चेष्टा ऐसे होना चाहिए। हम्म
अच्छा, इसमें अगर ये समझे कि गुरु की प्रसन्नता के लिए हम जो कुछ कर रहे हैं, तो
तो गुरु एक ही है, गुरु भगवत तत्व, गुरु तो कोई अलग नहीं है ना। कोई गुरु को ही मानते हैं, सब कुछ मान करके गुरु को प्रसन्न करने के लिए कोशिश करते हैं, तो गुरु तो भगवत स्वरूप ही है। तुलसी सेवा हरिहर भक्ति, गंगा सागर संगम मुक्ति, किम परमधिकं कृष्ण भक्ति, न गुरु रधिकं न गुरु रधिकं। तुलसी सेवा हरिहर भक्ति, हरिहर भक्ति करना ये जो उत्तम माना गया है। तुलसी सेवा से कृष्ण चरण में भक्ति प्राप्ति होती है। गंगा सागर संगम मुक्ति, गंगा सागर संगम स्थल में वो प्राप्ति होना, बोलते हैं ये उत्तम मुक्ति बताया गया है। किम परम अधिकम कृष्ण भक्ति, बोलते इससे भी अगर अधिक कुछ मिल जाए हमको, वो क्या कृष्ण प्रेम। कृष्ण प्रेम से ज्यादा तो कुछ है नहीं। बोलते ना न गुरु अधिकं न गुरु अधिकं, बोलते गुरु से ज्यादा नहीं, गुरु से ज्यादा नहीं। क्यों गुरु क्या देते हैं? पहले तो गुरु तत्व तो सर्वोपरि। खैर हमारे उपासना तो राधारानी की चरण सान्निध्य, राधारानी की सेवा प्राप्ति है हमारे जीवन के उद्देश्य है। है हमारे जो जुगल उपासना पद्धति गुरु ने हमको ये मार्ग प्रदर्शन किए हैं, और गुरु हमारे साथ रह करके नित्य लीला में नित्य काल के लिए हमारे लिए सेवा प्रदान करके गुरु साथ रहेंगे, ऐसे नहीं। वो गुरु भी एक मंजरी स्वरूप लेकर के गुरु शिष्य के ऐसे हमारे भजन प्रणाली महाप्रभु के अवदान जो है ऐसी है हमारी पद्धति। और किसी का पद्धति कुछ भी हो, ये अनंत कोटि विष्णु लोक, अनंत कोटि भगवत लोक में अनंत रूप से भगवत उपासना करते हैं, उसका तो हम वर्णन नहीं कर सकते हैं। हम तो ये नहीं कह सकते जो ये ठीक है ये ठीक नहीं है। हमारी जो उपासना है ऐसे गुरु साथ रहते हैं। वहाँ गुरु कृपा बिना वो स्वरूप सिद्ध होना मुश्किल है। वो जो मंजरी स्वरूप जो भी गुरुदेव कृपा करके प्रदान किए हैं, वो स्वरूप तो जीव में है नहीं। जीव में तो शुद्ध सत्यमय भगवत सत्ता है, है? मायातीत, गुणातीत, त्रिगुणातीत, आनंदमय सत्ता भगवत अंश, भगवान का ही अंश है। लेकिन वो जो मंजरी स्वरूप जो है, जो राधारानी की सेवा प्राप्ति के लिए जो स्वरूप राधारानी कृपा करके हमको प्रदान कर रहे हैं, कृपा शक्ति के द्वारा उसको सिद्ध करते हैं, वो स्वरूप जो है वो गुरु कृपा से हमको प्राप्ति होती है। और गुरुदेव प्रसन्न होने से तब जाकर के गुरु कृपा के बल पर ही हम उस स्वरूप प्राप्त करने में समर्थ हो सकते हैं। और गुरुदेव साथ रह करके हमको नित्य काल के लिए नित्य सेवा में जाते हैं, वह गुरुदेव साथ रहते हैं। गुरु की भूमिका ऐसा है। यहाँ ऐसा नहीं कौन गुरु कौन चेला, मैं हूं अकेला। ब्रह्म उपासना में ऐसा होता है। ये भी उपासना के अलग अलग भेद है। निर्विशेष ब्रह्म ज्ञान, जहाँ भगवान का कोई नाम रूप गुण रहित लीला रहित एक अखंड चिन्मय सच्चिदानंद एक दिव्य आनंदमय सत्ता मात्र, वहाँ शक्ति शक्तिमान अभिन्न अवस्था में, साम्यावस्था में रहते हैं, तो उस स्थिति को ब्रह्म उपासना कहते हैं, निर्गुण निर्विशेष ब्रह्म उपासना। उस स्थिति में क्या होता है, गुरु उपासना करते हैं, गुरु उपास्य रहते हैं, तो गुरु धीरे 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 साधन के द्वारा धीरे धीरे वो ब्रह्म में गुरु भी लीन हो जाते हैं, चेला भी लीन हो जाते हैं, एक ही सत्ता मात्र, एक ही अवस्था मात्र। कहते हैं कौन गुरु आखिर में जाकर के, कौन गुरु कौन चेला, मैं हूं अकेला, और कोई तत्व ही है नहीं। लेकिन यहाँ ऐसा नहीं है। वो निर्विशेष निर्गुण ब्रह्म उपासना पद्धति वो भी ठीक है, और हमारे सविशेष सगुण ब्रह्म उपासना पद्धति, सगुण सविशेष ब्रह्म उपासना भगवत उपासना जो है, ये बहुत प्रकार के हैं। कोई राम की उपासना करते हैं, कोई कृष्ण की उपासना करते हैं, ऐसे अनंत प्रकार के सगुण ब्रह्म भगवान के साकार ब्रह्म, उनकी जो उपासना अनंत प्रकार के हैं। हमारे ब्रज उपासना, राधा कृष्ण जुगल, ये उपासना सर्वोपरि बताए गए हैं। इससे ऊपर कर, और कोई उपासना तो शास्त्रकार कोई बताए नहीं है। महाप्रभु का अवदान। तो ये जो मंजरी स्वरूप, ये स्वरूप गुरु कृपा से, गुरु प्रसन्नता से सिद्ध होती है। गुरु की प्रसन्नता चाहिए। वहां जो प्रवेश अधिकार है, वहां गुरु परिचय देते हैं जाकर के, गुरु ले जाते हैं साथ, नहीं तो स्वतंत्र रूप से जाने का वहां कोई ऐसा तो पद्धति हमारे आचार्यों ने तो बताए नहीं है। स्वतंत्र रूप से गुरु कृपा करके ले जाते हैं। अगर आप प्रश्न करेंगे जो गुरु मान लीजिए सिद्ध नहीं है, खैर गुरु तो ऐसा होते नहीं है, गुरु तो भगवान के स्वरूप है, फिर भी मान लीजिए लौकिक लीला में गुरु वहां पहुंचे नहीं है, तो उस स्थिति में साधक मान लीजिए भगवत प्राप्ति कर चुके हैं, तो वहां कैसे वो पहुंचेंगे? बोलते हैं वहां स्वयं भगवान गुरु रूप धारण करके आ करके उनको ले जाते हैं। साधक जान भी नहीं पाते हैं जो हमारे गुरु हमारे साथ नहीं है। वो देखते हैं गुरुदेव ठहरे हैं हमको ले जाने के लिए, गुरुदेव गुरु स्वरूप उनको ले जाते हैं नित्य लीला में। जब तक ये गुरु वहां नहीं पहुंचते, ऐसा रियार केस कदाचित ऐसा होता है, ऐसा संभव नहीं है, लेकिन कभी भी ऐसा होता है, देखा जाता है जो शिष्य आगे पहुंच गए हैं, ऐसे पूर्व जन्म के संस्कार, एक सिद्ध कोटि के जीवात्मा होता है, साधक कोटि के ऐसे पूर्व पूर्व जन्म के संस्कार लेके आए हैं, कुछ कर्म बाकी रह गया है, यहाँ पर वो सिद्ध करने के लिए कभी कभी आ जाते हैं, लेकिन है सिद्ध कोटि के। जैसे मान लीजिए जितना वृक्ष है तो क्या नियम है, पहले फूल होता है फिर फल होता है, है ना। लेकिन कोई कोई वृक्ष ऐसा होता है जो पहले फल होता है फिर जाकर के फूल होता है। जैसे लौकी, घिया, कोयला, तरोई, ये पहले फल लेके ही आता है, ऊपर में एक दिखा हुआ एक फूल होता है। ऐसा ही कोई जन्म से ही ऐसे सिद्ध बन के आते हैं, सब कर्म कर चुके हैं, कोई भी छोटा सा कर्म रह गया है तो कभी कभी ऐसे कर्म पूर्ण करने के लिए भगवत इच्छा से आते हैं, लोक कल्याण के लिए, जन कल्याण के लिए हो, कैसे भी हो, ये तो भगवत इच्छा जानते हैं। उस स्थिति में भगवान उनको ले जाते हैं गुरु बनकर के।
उदाहरण उदाहरण कोई उदाहरण स्वरूप कोई इस तरह से।
हैं? हैं? उदाहरण स्वरूप है जैसे भोंदू, हमने नंदकिशोर गोस्वामी जो बताया ना, वो तो फिर एक दिन बताएंगे, आज तो देरी हो जाएगा, उस प्रसंग आएंगे तो। वो कौन सा गुरुकरण किए थे, लेकिन नंदकिशोर गोस्वामी उनको गुरु मानते थे, ऐसे है ना। तो उस विषय में फिर अगर सुनना चाहते हो तो फिर एक दिन आलोचना करेंगे। तो उस स्थिति में भगवान स्वयं गुरु बन के चेला को ले जाते हैं, शिष्य को ले जाते हैं। जब तक ये गुरु वहां नहीं पहुंचते हैं तब तक जा करके वहां भगवान जान भी नहीं पाते हैं शिष्य, ये भगवान ही गुरु रूप में हमारे साथ रह रहे हैं नित्य लीला में। फिर यहाँ से जब सिद्ध होके फिर गुरु वहां पहुंचते हैं, ऐसे है ये। तो क्या कह रहे थे? तो वो जो मंजरी स्वरूप है ना, गुरु तो वहां ले जाते हैं शिष्य को, ले जाने से ही होता नहीं, वहां परिचय है, वहां परंपरा है, गुरु परंपरा है।
राधा कृष्ण।
तो राधा रानी बैठी है, दिव्य झांकी जुगल किशोर बैठे हैं, और शिष्य यहाँ से साधन करके राधा रानी कृपा प्राप्त करके वो स्वरूप सिद्ध होकर वो जीव चैतन्य सत्ता वो उस स्वरूप मंजरी स्वरूप में विलय होकर वो स्वरूप सिद्ध हो गया है। अब वो स्वरूप प्राप्त करके वो सीधा नित्य राधा रानी के धाम पहुंचे हैं। वहां जा करके ठहरे हैं। आप राधा रानी देख रही है उस सखी की तरफ, छोटी सी एक सखी, और सखी रो रही है, अविश्रांत अश्रुधारा बह रही है। अनंत काल संसार चक्र से घूमते घूमते, खैर ये तो स्वप्नवत है, लेकिन उनको तो वो स्मृति तो है ना, जो हम अनंत काल एक मायामय संसार में मोहित होकर के कितने भारी भूल करके कितना दुख उठाया, अनंत दुख की एक सागर में हम डूबते डूबते फिर जाकर के आए हैं, आकर के पूर्ण आनंदमयी हमारे आह्लादिनी शक्ति स्वरूपिणी श्रीमती राधा रानी को देख रहे हैं, देख करके अश्रुधारा वर्षण कर रहे हैं। जो आज मैं तृप्त हो रही हूँ, आज मैं राधा रानी के चरण सान्निध्य प्राप्त करने में समर्थ हो गई हूँ। रो रही है राधा रानी को देख करके। राधा रानी कहती हैं ये जो सखी है ये कौन है, ये इसको देख करके हमारे मन बहुत विगलित हो रहा है, इसको बहुत अच्छा लग रहा है, ये कौन है? तो वहाँ तो सब राधा रानी के पार्षद हैं, वहाँ कुंज में तो और बाहर की कोई प्रवेश अधिकार है नहीं है। तो ललिता सखी दिखा देते हैं, वो जो गुरु रूपा सखी मंजर है उनको दिखा देते हैं, इनका ही परिकर है। तो गुरु कहते हैं, गुरु रूपा सखी मंजरी जो कहते हैं, ये मेरी है, ये मेरी है। अच्छा, तब राधा रानी बहुत खुशी होते हैं, बहुत खुशी होते हैं। ओहो हो हो, एक सखी आ गई है मर्तलोक से, अनंत काल घूमते घूमते संसार चक्र में दावानल प्रीत हो करके देखो कैसे आई है। राधा रानी हृदय विगलित हो जाती है जी, क्या दूं इसको, क्या दूं। फिर रूप मंजरी के हाथ में देते हैं, गुरु रूप सखी मंजरी हाथ पकड़ा देते हैं। फिर रूप मंजरी ला करके ललिता सखी जिस गुट के है उस सखी को समर्पण करते हैं। फिर वो सखी आ करके वो सखी को ले आ करके मंजरी को राधा रानी के पास देती, ये है तुम्हारी सखी। फिर राधा रानी छाती में लगाते हैं, एकदम छाती में भर लेते हैं। राधा रानी भी रोती है और वो मंजरी भी रोती है। राधा रानी प्रेमाश्रु बहा करके उसको धो देती है। इतनी करुणा विगलित देहा राधा रानी, इतनी करुणा अश्रु धारा से उसको धो देती है। आह, साधन जीवन में भी कितना कष्ट करके, कितना दुख सागर में गोता लगा करके, ये भी साधन जीवन भी इतना सरल थोड़ी है। खा रहे हैं, पी रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, सांसारिक रस ले रहे हैं, हंसी तमाशा सब कुछ सभी है, कोई वस्तु में कमी नहीं, कोई वस्तु के प्रति अनादर बुद्धि भी नहीं, चाह भी रहे हैं, मिल भी रहा है, आनंद भी ले रहे हैं और वहां पहुंच जाएंगे, वो प्रेम प्राप्त करेंगे। ऐसा थोड़ी होता है। कितना कष्ट करके, कितना दुख स्वीकार करके, है, फिर जा करके वो प्रेम प्राप्त करते हैं राधा रानी की कृपा से, है ना। फिर राधा रानी भी चाहते हैं जो ये सखी जल्दी आ जाए हमारे पास, लेकिन जब तक वो प्रस्तुति नहीं होती है तब तक उनको स्वीकार करना मुश्किल होता है। वहाँ एक प्रस्तुति चाहिए, वहाँ एक प्रिपरेशन चाहिए, वहाँ समय की इंतजार नहीं, प्रिपरेशन के इंतजार। जैसे एक सोना की गहना हम गोल्ड स्मिथ को, स्वर्णकार को बनाने देते हैं, जब तक पूर्ण नहीं होता है, पूर्ण तैयार नहीं होता, तब तक उसको धारण किया नहीं जाता है। पूर्ण तैयार हुआ नहीं है, आप बोलेंगे भाई हमारा गहना दे दो, तो वो देने से धारण करने लायक थोड़ी है। वो पूर्णता स्वर्णकार उसको बहुत दिन बैठ बैठ के ठोक ठाक के काट पीट करके, कितना बार जला के तपा के गला करके कितना बार फिर जाकर के उसको एक गहना रूप देते हैं। फिर उसमें पॉलिश चढ़ता है, पॉलिश चढ़ने के बाद जा करके उसको धारण करते हैं, जो उसको खरीदते हैं, फिर देखते हैं उसका आनंद, फिर धारण करके वो आनंद लेते हैं। ऐसा ही ये जो जीव चैतन्य सत्ता है, ये तो संसार चक्र में घूम रहा है, लेकिन उस प्रेम प्राप्ति के लिए उसके अंदर कुछ ऐसे गठन प्रक्रिया होनी चाहिए। उसके लिए उसको इंतजार करना पड़ेगा। वो गठन प्रक्रिया अभी हो गया, अभी तुमको ले जाएंगे, उसके लिए समय का कोई इंतजार नहीं। जे इतना जन्म लग जाएगा, कोई जन्म फनम नहीं।
तुम बोल सकते हो तुम्हारा कितना देरी है। बोले हम कैसे बोल सकते हैं? बोले तुम अपने हृदय में हाथ धरो, देखो यहाँ कोई भी वस्तु के प्रति तुम्हारा चाहन है। सबसे बड़ी परीक्षण तो ये है, स्त्री पुत्र कुटुंब परिवार धन जन वित्त वैभव मान पूजा प्रतिष्ठा प्रेम प्रीति शुभकामना आदि कोई भी इच्छा तुम्हारे अंदर है, अगर है तो तुमको अभी इंतजार करना पड़ेगा। आप बोलेंगे नहीं हमारे अंदर कोई इच्छा नहीं, संपूर्ण निरस्त, तो, तो चिंता मत करना, ज्यादा देर नहीं लगेगा, अब तुम्हारा समय बहुत सामने आ गया है। ये परीक्षा, ये कहीं कोई प्रेम प्रीति, किस कोई व्यक्ति हो, कोई वस्तु हो, कोई पदार्थ हो, कोई भी वस्तु व्यक्ति पदार्थ के प्रति किंचित मात्र आसक्ति नहीं रहनी चाहिए। दुनिया का मेला मैं हूं अकेला, सब कर रहे हैं, देख रहे हैं, सब ठीक है, लेकिन हमसे किसी से कोई लेना ना देना, मगन रहना, ये अंतर जगत में ऐसे होना चाहिए। वहाँ कोई प्रेम प्रीति वस्तु कोई स्थान नहीं यहाँ रहेगा ही नहीं। एक पत्र हमारे जुगल किशोर, हमारे राधा रानी, बस उनके प्रीति संपादन, उनके प्रसन्नता के लिए ही हमको जीना है। बस अंतिम समय बस उनके चिंतन करते करते हमको शरीर छोड़ के जाना है। दुनिया का लेना ना देना, मगन रहना, ऐसे भावना हो गया तो मान लीजिए ज्यादा समय है नहीं, अब माया आपको बंध नहीं सकती है, ऐसा है ना। तो बहुत कष्ट स्वीकार करके साधन जीवन में भी कितना कष्ट है, कोई ठिकाना नहीं। कोई कोई तो देखते हैं जो साधु जीवन है, ये लोग खा रहे हैं, पी रहे हैं, आनंद ले रहे हैं, मान प्रतिष्ठा पूजा सब, लेकिन जो सही सही जो प्रेम उपासक है, जो राधा रानी की चरण प्राप्ति ही जीवन का एकमात्र उद्देश्य है, ऐसा साधक जानते हैं उसके हृदय की वेदना, उसके हृदय में कितना दर्द है, उनके कितना कष्ट है, सिर्फ वो ही जान सकते हैं। संसार के कोई भी लोग ये जान नहीं सकते। संसार में ये जो दुख है, ये उतना दुख थोड़ी है। राधा रानी के विरह में ये संसार, मायामय संसार में फंस करके, देहोदैहिक वस्तु पदार्थ में आसक्त होकर के, ये पंचभौतिक शरीर में फंस करके कितना कष्ट पा रहे हैं, एकमात्र वही जान सकते हैं। ये कहने लायक नहीं, कहने से कोई समझेगा नहीं, समझा जा नहीं सकता है। ये दुख अलग एक तरीका के दुख है, अंतर जगत के दुख है, बहिर्जगत का नहीं है। है? तो उस मंजरी जब सामने आते हैं, ललिता आदि सखी आदि लेकर के उनको राधा रानी के सामने पहुंचा देते हैं, अजस्र धारा से अपने वक्षस्थल को अभिषिक्त करते हैं मंजरी। आज हम पूर्ण तृप्त हो रहे हैं, आज परम आनंदमयी राधा रानी के सान्निध्य प्राप्त करने में उनकी कृपा से हम उनके सान्निध्य प्राप्त कर रहे हैं। खूब रोते हैं, प्रेमाश्रु, ये संसारिक अश्रु नहीं, प्रेमाश्रु। और राधा रानी भी उनको छाती में भर करके एकदम अश्रु धारा से उनको धो देती है एकदम। एक आत्मा तो एक ही आत्मा, ऐसा नहीं ओके अलग तत्व अलग सत्ता नहीं है। श्रीमती समासवे देह भेद मात्र। राधा रानी का जैसे ही फर्क सिर्फ इतना शरीर का ही भेद है, देखने में लगता है, लेकिन एक आत्मा है। फिर राधा रानी उनके मुख में तांबुल दे देते हैं, मुख में मुख दे करके तांबुल दे, यह स्वीकृति राधा रानी की स्वीकृति। तांबुल प्राप्त करके वो धन्य धन्य हो जाती है, कृतकृत्य हो जाती है। फिर जाके वो मंजरी को सब आरती उतारते हैं, आहा जय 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 करके सब ए, कितना आनंद मनाते हैं, फूल की वर्षा करते हैं, सब सखियां सब आके माला प्रदान करते हैं, मंजरी को अभिषिक्त करते हैं, गले में दिव्याति दिव्य माला पहनाते हैं, जितना सखियां हैं अलग लेकर के बैठाते हैं, जाकर के फिर आरती उतारते हैं, सब आलिंगन करते हैं, सब चूमते हैं, उसको कृतकृतार्थ करते हैं, धन्याति धन्य करते हैं। ये है तो ये कौन प्रदान करते हैं? गुरु। गुरु नहीं है, गुरु कृपा नहीं है तो आपने साधन चेष्टा के द्वारा वहां पहुंचना संभव नहीं है। कृष्ण प्रेम प्राप्ति से भी होना संभव। बोले तो कृष्ण प्राप्ति से क्या होता है ना, कृष्ण प्राप्ति से तुम्हारा जड़ चेतन ग्रंथि खुल जाएगा, तुम निरापद भूमि में पहुंच जाओगे, जन्म मृत्यु चक्कर से तुम मुक्त हो जाओगे, तुम भगवत दर्शन कर पाओगे, भगवान दर्शन करके तुम कृतकृत्य हो जाओगे। लेकिन लीला में अनुप्रवेश के लिए वहां गुरु रूपा सखी मंजरी की कृपा बहुत जरूरी है। इसीलिए कहते हैं न गुरु अधिकं, जो गुरु प्रदान कर सकते हैं वो वो कृष्ण प्रेम भी वहां पहुंचाने में असमर्थ है। उस आस्वादन तो कराएंगे, दर्शन कराएंगे, लेकिन वो लीला में अनुप्रवेश कराने के लिए वो गुरु रूपा सखी मंजरी साथ रह करके जो प्रदान करते हैं, जो नित्य लीला, बोलते हैं न गुरु अधिकं, बोलते ये गुरु छोड़ के आप कर, कर नहीं सकते, इसीलिए ना गुरु से अधिक और कोई अधिक हो सकता है। ये गुरु महिमा है ना। इसीलिए साधना हम करने आए हैं, गुरु के प्रति अनन्य निष्ठा होना तो बहुत जरूरी है। ऐसा ऐसा नहीं है जो गुरु के प्रति निष्ठा नहीं है, जुगल किशोर के प्रति हमारे चरम निष्ठा, ऐसा होता नहीं है। जिसका गुरु के प्रति निष्ठा नहीं, उसका वो प्रेम भी प्राप्त होना इस शरीर के द्वारा तो संभव नहीं है।
इसीलिए कहते हैं न गुरु अधिकं न गुरु अधिकं। जय जय श्री राधे। फिर काल चले।
और स्वरूप सिद्धि और स्वरूप स्थिति तो एक ही है।
हाँ, एक ही है, उसी में
साधक उसको कैसे प्राप्त कर सके? पूर्ण स्थिति लाभ, स्वरूप लाभ।
भावनामय भावनामय साधने भाविबे जहा सिद्ध देहे पाবে ताहा, साधन में जे धन चाही सिद्ध देहे ताहा पाए। ये हमारे कहे है ना, साध जिस स्वरूप को प्रदान किया है उसको चिंतन करना चाहिए। मैं शरीर नहीं, मैं वो स्वरूप हूँ, उस वो मंजरी स्वरूप जो है वो स्वरूप मैं हूँ। इस अंतश्चिंतित तो उस स्वरूप चिंतन के साथ जुगल किशोर के सेवा में तत्पर रहना, यह है हमारे साधन प्रक्रिया। बाह्य अंतर्यार द्वैत साधन, बाह्य देह करे श्रवण कीर्तन, अंतरे निज सिद्ध देह करिया चिंतन, रात्रि दिने सेवे राधा कृष्ण चरण। वो अंतर्चिंतित तो वो हमारे अंतर जगत की साधना है। एक बहिर् जगत की साधना है, श्रवण कीर्तन ध्यान धारणा आदि, जो कीर्तन आदि कर रहे हैं, सत्संग आदि, ये बहिर् इंद्रिय के द्वारा और अंतर इंद्रिय के द्वारा वहाँ निज सिद्ध देह करिया चिंतन, रात्रि दिन सेवे राधा कृष्ण चरण। अंतर्चिंत शरीर वो अलग साधन चल रहा है, वहाँ यहाँ अलग साधन देखने में कीर्तन आदि, श्रवण कीर्तन, सत्संग, साधु संग आदि, भजन क्रिया आदि।
और जिनको स्वरूप प्राप्ति नहीं हुई हो वो वैसे ही चिंतन कर सकते हैं, अनुमानित राधा रानी।
हाँ, ऐसे भावना करना तो अच्छा है, इसमें तो कोई निषेध नहीं है। वो ऐसे ही चिंतन करते करते उसको मानसिक प्रगति बहुत आगे बढ़ जाती है, आगे चल के बहुत सरल हो जाएगा, सहज हो जाएगा उसके लिए साधन में आगे निकल जाना।
और मानो जीवन पर्यंत ही स्वरूप ही नहीं मिले तो भी वहां स्वरूप स्थित हो सकता है क्या राधा रानी के?
अरे पहले प्रेम तो प्राप्ति करो, स्वरूप तो छोड़ो, पहले पहले प्रेम तो प्राप्ति करो। प्रेम तो पहले तो प्रेम प्रयोजन। हम्म
वो नाम के ही द्वारा प्रेम मिल सकता है,
हम्म हम्म नाम के द्वारा। नाम হইতে সর্বপাপ, नाम হইতে সর্বপাপ संसार नाशन, चित्त शुद्धि सर्वभक्ति साधनोद्गम, कृष्ण प्रेमोद्गम प्रेमामृत आस्वादन, कृष्ण प्राप्ति शिवामित्र समुद्र मज्जन।
संसार नाश।
एक नाम से इतना होता है। नाम साधन के द्वारा साधक इसी जन्म में वो प्रेम प्राप्त कर सकते हैं। इतना तो शक्ति तो नाम में प्रदान किए हैं हमारे महाप्रभु।
गुरु की बात तो बहुत बाद में है। गुरु अब हम सबसे पहले दीक्षा देखते हैं, उसके बाद जो है सब प्रक्रिया बाद की देखते हैं।
अगर मान लो किसी का गुरुकरण हुआ नहीं तो महाप्रभु का गुरु मान करके हरिनाम साधन करने से उसका ये नाम वृथा जाने वाला है नहीं। दीक्षा पुरस्चर्या विधि अपेक्षा न करे, जिह्वा स्पर्श आचंडाल सवारी उद्धारे। नाम में इतना शक्ति प्रदान किए हैं, ये कली युग में दीक्षा हुआ नहीं। अरे दीक्षा ऐसा थोड़ी होता है जहां तक कान फुकवा लिया, कान फुकवाने से कुछ होता है? ऐसा तो करोड़ों सब संसार में, हमारे भारत भूमि में एक सौ तीस करोड़ लोग हैं, दीक्षा प्राप्त किए हैं, कम से कम पचास करोड़ तो दीक्षा प्राप्त किए हैं, तो क्या हुआ? जहां तक कान फुकवा लिया। हम जैसे कितना गुरु बन के रास्ते में डोल रहे हैं, गुरु बनने के लिए तैयार है, ऐसा गुरु से कान फुकवाने से क्या होता है?
हाँ हाँ।
समर्थी गुरु होना चाहिए, अनुभव वेद्य दृष्टा गुरु होना चाहिए, जो हमको संसार सागर से मुक्त करा सकते हैं, ऐसे महत पुरुष होना चाहिए। ऐसा थोड़ी है,
संपूर्ण निर्दोष।
संपूर्ण निर्दोष होना चाहिए, जिनके प्रति हम भगवत बुद्धि कर सकते हैं, ऐसे होना चाहिए।
हाँ हाँ।
तो ऐसे गुरु मिले तब ना लेंगे, ऐसा थोड़ी है हमारा दीक्षा नहीं हुआ, जहां तहां काली जाकर के एक जन हम जैसे किसी को चुन करके दीक्षा ले लिया, तो क्या होता है उसमें, क्या होता है? ए, क्या करेंगे? अपना कल्याण कर नहीं पाया, दूसरे का क्या उद्धार करेंगे? एक फंसा हुआ, एक एक बंधन बंधन प्राप्त किया हुआ एक व्यक्ति फंसा हुआ है और उसको बोलते हैं हमको अब बंधन से मुक्त करो।
महत्वपूर्ण
बोलते हैं हम फंसे हुए हैं, हम बंधे हुए हैं, हम तुमको कैसे बंधन मुक्त कराएंगे? पहले हमारा बंधन तो मुक्त हो जाए, ऐसा है। तो नाम का आश्रय करके, नाम में मन बुद्धि समस्त अर्पण करके, नाम ही भगवान है, भगवान के स्वरूप है, ऐसे दृढ़ विश्वास लेकर के नाम साधन करते करते धीरे धीरे नाम ही उसको सदगुरु के सान्निध्य में पहुंचा देंगे, ऐसा होता है।
आपने आज तक जो दीक्षा नहीं दी किसी को, तो मतलब क्या आप सामर्थ्य नहीं है इस बात से नहीं दी?
हम तो सामर्थ्य नहीं है, हमारे गुरु आदेश नहीं है, हमारे बस हमारा आग्रह नहीं है, हमारी योग्यता नहीं है। हम और हम जानते हैं भगवान की जीव है, भगवान सृष्टि करता है, समस्त जीव उन्हीं के हैं, तो क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे उनके चिंता। इस विषय हमारा चिंता का कोई अधिकार है नहीं, इस विषय हम चिंता करने के लिए संसार में आए नहीं है। तो हम ही खुद फंसे हुए हैं, हम दूसरा का क्या चिंता करेंगे? ये हम राधा रानी से प्रार्थना करते हैं सबका मंगल करो, सबका भला करो। वो तो पलक में अनंत कोटि ब्रह्मांड को उद्धार कर सकते हैं, वह हमारे लिए बैठे हैं भगवान, हम किसी को उद्धार करेंगे संसार से? ऐसा थोड़ी होता है।
तो जो आपको छोड़ करके कहीं जा ही नहीं सकते वो क्या करेंगे?
हमको छोड़ के जा नहीं सकते हैं तो वो तो भगवान जाने, भगवान का जीव है वो जाने और भगवान जाने, उनके निष्ठा जाने। हम इस विषय में चिंता करेंगे तो हम अपना चिंता कब करेंगे? इस विषय में हमारा कोई चिंता करने का समय नहीं है। हम तो राधा रानी के ऊपर समर्पण कर देते हैं, तुम भला करो, तुम इसका भला करो, मंगल करो, सीधा बात है।
बाबा कई जो गुरु हैं वो अ, सखा भाव में रहते हैं, लेकिन ऐसा देखा गया है कि उनके जो शिष्य हैं वो मंजरी स्वरूप प्राप्त किए हैं, तो उनको कौन राधा रानी से इंट्रोड्यूस करवाएगा? मतलब वो कैसे होता है उनका?
न, वो सखा भाव सखा भाव उपासना में भगवान उसको वो स्वरूप सिद्ध कराएंगे।
जैसे हृदय चैतन्य के शिष्य हैं श्याम।
हाँ, वो वो कराएंगे, सखा भगवान प्रदान करेंगे। सभी तो सिद्ध होता है ना, ऐसा थोड़ी है। जो वात्सल्य भाव के उपासक है वो सिद्ध नहीं होता है, उनका गुरु मंजरी स्वरूप उपासक है तो और शिष्य है वात्सल्य भाव के उपासक, तो ठाकुर जी वो तो उतना इम्पोर्टेंस उतना है नहीं जितना इम्पोर्टेंस है मंजरी भाव उपासना में।
हाँ।
क्यों यह जो कुंज निकुंज निभृत निकुंज ये जो है ना, ये सब सिस्टमेटिक ये परंपरा से प्राप्त हो। यहाँ जो जिनका नंबर आता है सिर्फ वही जा सकता है, बिना नंबर का बिना पेन पैनल का वहाँ वहाँ जाना मुश्किल है।
हाँ, तो जैसे उन वो सुबल सखा हैं और उनके जो शिष्य हैं श्यामानंद प्रभु कनक मंजरी, तो उनको कैसे वो आ, उनको तो आ, ललिता जी ले गई जिस तरीके से, तो सीधा आ, उनको वो इंट्रोड्यूस नहीं करा पाए, मतलब वो उनके गुरुजी सखा भाव में और वो उनका मंजरी भाव है, तो उनको मतलब उनका कैसे होगा वो जो इंट्रोडक्शन का प्रणाली?
हम्म हम्म। देखो वो तो ठाकुर जी स्वयं उसको सिद्ध करते हैं, है ना।
अच्छा।
इम्पोर्टेंस ही है ये मंजरी भाव उपासना पद्धति लेकर के, वो उतना क्रिटिकल नहीं है, है। वहां तो ठाकुर जी प्रेम प्राप्ति से ठाकुर जी उसको ले जाते हैं, उनको सख्य भाव उपासक जो है उनको ऐसा स्वरूप, मेरे विचार से ऐसे ही होगा। वहाँ तो जो मंजरी भाव उपासक है और शिष्य है सख्य भाव उपासक, तो वो उपासना कैसे सिद्धि हो सकती है? वहाँ ठाकुर जी उस तरह से उनको कृपा करते हैं, ऐसा मेरे तो ऐसे विश्वास है। लेकिन चारों जब हमारे उपासना ये सब शास्त्र में निर्दिष्ट है, दास्य सख्य वात्सल्य मधुर, ऐसे तो काल्पनिक नहीं है, ये ठाकुर जी उसके लिए व्यवस्था करते हैं। लेकिन मंजरी भाव उपासना जो है ये परंपरा से प्राप्त हो, मंत्र से जाकर के उसको प्राप्त करते हो, सेवा में प्रवेश अधिकार प्राप्त होता है।
मुख्य प्रयोजन है प्रेम प्राप्ति, और वो नाम से प्राप्त हो जाए।
मूल है प्रेम प्राप्ति, वो नाम से प्राप्त हो सकता है, सिर्फ नाम से। कोई अगर मान लो गुरुकरण हुआ नहीं उस स्थिति में अगर अनन्य निष्ठा लेकर के हरिनाम करते रहे तो नाम में इतना शक्ति है कलियुग में, नाम उसको प्रेम प्रदान करने में समर्थ है, उसको प्रेम प्रदान कर सकते हैं। दीक्षा पुरुष चर्चा विधि अपेक्षा न करे, जिह्वा स्पर्श आचंडाल सबारे उद्धारे। दीक्षा पुरुष चर्चा विधि इसके इंतजार नहीं है, जिह्वा स्पर्श आचंडाल, चंडाल से लेकर ब्राह्मण तक सबारे उद्धारे।
हरि बोल।